अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज मैं आप लोगों को एक वाक़या सुनाने वाली हूँ। ज़रा गौर से सुने, छोटा सा ही तो वीडियो होता है, इसलिए आप लोगों से गुजारिश करती हूँ वीडियो को पूरा देखें। मक्का में एक वलीद नाम का काफिर रहता था। उसका एक सोने का बुत था जिसकी वो पूजा करता था। एक दिन उसमें हरकत पैदा हुई और वो कहने लगा, लोगों, मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल नहीं है, उसकी तस्दीक मत करना। माज़ अल्लाह। ये सुनकर वलीद बड़ा खुश हुआ और बाहर निकलकर अपने दोस्तों से कहा, मुबारक हो, आज मेरा माबूद बोल उठा है और साफ साफ उसने कह दिया है मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल नहीं है। ये सुनकर सब उसके घर आए और देखा वाकई में उसका बुत बोल रहा है। और अगले दिन एक ऐलान की वजह से वलीद के घर एक बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ ताकि सारे लोग दोबारा उस बुत से वही जुमले सुने। जब सारे लोग वलीद के घर आ गए तो सबने सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को बुलाया। हुजूर भी तशरीफ़ लाए। जब नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो बुत बोल उठा, ऐ मक्का वालों, तुम ये बात जान लो, नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, इनकी हर एक बात सच्ची है और इनका दीन हक पर है। तुम और तुम्हारे बुत झूठे हैं, गुमराह करने वाले हैं। अगर तुम इस सच्चे रसूल पर ईमान ना लाओगे तो जहन्नम में जाओगे। अक्लमंदी से काम लो, इनकी गुलामी इख्तियार कर लो। बुत की ये बात सुनकर वलीद घबराया और अपने बुत को पकड़कर ज़मीन पर फेंक दिया और उस बुत के टुकड़े टुकड़े कर दिए। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फतेह के अंदाज में बाहर निकले तो रास्ते में आपने देखा एक घोड़े पर सफ़ेद रंग के लिबास में खड़े हुए एक आदमी को देखा। उसके हाथ में एक तलवार थी जिससे खून टपक रहा था। वो आपके पास आया। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कौन हो? उसने फरमाया, मैं जिन हूँ, मैं मुसलमान हूँ, आपका गुलाम हूँ, जबले तूर में रहता हूँ। मेरा नाम मुहिद बिन अल अबद है। मैं कुछ दिनों के लिए बाहर गया था, आज घर वापस आया तो घर वाले रो रहे थे। मैंने वजह पूछी तो मालूम हुआ एक काफिर जिन मक्का में आकर वलीद के बुत में घुसकर आपके बारे में नागवार बातें कह रहा था और आज दोबारा आया था ताकि बुत में घुसकर आपके खिलाफ कुछ बातें कह सके। या रसूल अल्लाह, मुझे सख्त गुस्सा आया और मैं तलवार लेकर उसके पीछे दौड़ा और उसे रास्ते में कत्ल करके ख़त्म कर दिया और फिर मैं खुद वलीद के बुत में घुस गया और जो कुछ कहा मैंने ही कहा। जब हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ये किस्सा सुना तो बड़ी खुशी का इजहार किया और उस जिन के लिए दुआ फरमाई। नाजरीन, आप लोगों से गुजारिश करती हूँ, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन दबा दें ताकि हमारी वीडियो की नई नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मिलती हूँ एक और नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।